तो रात के बज रहे हैं अभी साड़े बारह जैसा कि आप घड़ी में देख सकते हैं एक बजने को आया है अल्मस्ट लेकिन खबर ही कुछ ऐसे थी कि आपको देना बहुत ही ज़रूरी था मैं अवेलिबल था तो मुझे लगा कि ये वीडियो आप लोगों के लिए शूट करूँ और आप लोगों तक ये वीडियो ले करके आऊँ तो क्या है यहाँ पर आपको डेफिनेटली थम्मनेल में तो दिखी गया होगा कि हुआवे और ओनर से रिलेटेड ये इन्फोमेशन है तो फटा फट चलिए मैं अजीत आप सभी का स्वागत करता हूँ आप ही के चैनल गैजट फ्रीक में तो इंट्रो के बाद जानता है कि exactly क्या खबर निकल के आई है आप लोगों को तो अल्रेडी पता ही था कि यहाँ पर अभी 90 डेज का क्रूशिल पेरिड चल रहा था हुआवे रॉनर के लिए जैसा कि US ने बैन लगाया हुआ था अब यहाँ पर बैन लिफ्ट तो नहीं बोलूँगा लेकिन बैन यहाँ पर अब हटता हुआ जैसा कुछ संदेश या फिर ऐसा कुछ अंदेशा यहां लग रहा है G20 सब्मिट जो जापान में अभी रिसेंटली हुआ था रिसेंटली बोलूँ तो कल की ही बात है और यह साठेड़े की बात है तो वो यहाँ पे clear कर दिया गया है कि अब आप use कर सकते हो इनके products, आप इनको supply कर सकते हो, तो यह trade war चल रहा था चाइना और US के बीच में, तो यहाँ पे थोड़ा सा भी complications हटता हुआ नजार आ रहा है, धूंद थोड़ी हटती भी दिख रही है, और मैंने तो आपको पहले ह भी होता है, तो यहाँ सबसे ज़्यादा Google को loss है, Huawei को तो loss ही, लेकिन Google को भी loss है, US को भी loss है, क्योंकि उनका एक business बहुत बड़ा hamper होता है इसकी वजह से, तो अभी यह G20 submit में निकल के आया है, कि अभी Android के सारे support, जो भी operating systems है, वो Huawei और Honor phones को मिलेंगे, Intel हो, चाहे Qualcomm हो, य इस पे भी बैन लगा था, कि आप Huawei के साथ use नहीं कर सकते है, products को sell नहीं कर सकते है, अब वो भी उनको supply कर पाएंगे product, और उन्हें भी यहाँ पर है कि आप उनके साथ काम कर सकते हैं, लेकिन अभी भी एक छोटी सी problem है, लेकिन उस problem से हमें और आपको कोई फरक नहीं हो जाएगा, और definitely अब Huawei और Honor यहाँ पी US में भी sell कर पाएगे, लेकिन फिलाल के लिए तो यह वाला बैन अभी तक नहीं हटा है, लेकिन Android के products अब Huawei और Honor असानी सी use कर पाएंगे Google के services, प्लस यहाँ Qualcomm और Intel जैसे company जो भी है, यह सारे लोग अब अपने products भी आपस में trade कर सक बहुत जरूरी है, क्योंकि यह ऐसी information है, जो कि सब लोगों के वो कहते हैं गले पे एक तलवार रटकी हुई थी, कि हमारे phone का क्या होगा, हमारे device का क्या होगा, और past में मैंने आपको ऐसे भी बताई चुका था, मैं कि Huawei ने यहाँ पर अलड़ी commit क्या हुआ है, कि जो अभी और honor पर दिखेंगे, किसी भी तरह का आपको problem नहीं आएगा, और US की जहां तक ban की बात है, तो हमें तो उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हम इंडिया में रहता है, और Asian countries की बात करें तो Pakistan, Bangladesh, India, तो यहाँ पर किसी भी तरह का problem नहीं होगा, तो अब आप लो में Donald Trump या फिर US ने बहुत सारे यहाँ पर statements दिये हैं, और statements को बदल भी दिये गया है, तो फिलहाल तो मैं अभी यह statement आया है, और यह statement मैं सोचा आप तक बता दूँ, अगर कुछ बदलाव आता है, कुछ नए updates आता है, तो definitely वीडियो की माधियम से आपको बता दिया जाए तो thank you for watching this video, रात को एक बजे, और वीडियो बनते एडिट होते होते, दो डाई बजी जाएंगे, अपलोड होते होते, तो thank you for watching this video, और ऐसे बने रहिए, प्यार देते रहिए, और बोलते रहिए, जय हिंद, बनते मात्रम